जानिए भागलपुर लोकसभा सीट का राजनीतिक समीकरण। बिहार का भागलपुर जिला सबसे पुराना जिला है। इसके तहत छह विधानसभा की सीटें आती है। इसमें बिहपुर, गोपालपुर, पीरपैंती, कहलगांव, भागलपुर और नाथनगर शामिल है। पहले इसे चंपानगर के नाम से जाना जाता था। यहाँ के राजनीतिक समीकरण में पहले के मुकाबले बहुत बदलाव हो चुका है। आगामी चुनाव को लेकर सभी पार्टियों ने अपनी अपनी तैयारियां शुरू कर दी है। शहर के ऐतिहासिक महत्व की बात करें तो यहाँ से कुछ ही दूरी पर विक्रमशिला स्थित है। आठवीं और नौवीं शताब्दी में राजा धर्मपाल ने यहाँ विक्रमशिला केंद्र विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। यहाँ बौद्ध धर्म, व्याकरण, संस्कृत और तंत्र विद्या की शिक्षा दी जाती थी। ये शहर गंगा और कोसी के किनारे बसा हुआ है। मान्यताओं के अनुसार यहाँ महात्मा बुद्ध का भी आगमन हुआ था। साल उन्नीस सौ बावन में ये लोकसभा सीट पहली बार अस्तित्व में आया। भागलपुर को रेशम की नगरी भी कहते हैं। मुख्य रूप से इसे तसर किस्म की रेशम के लिए जाना जाता है। इसकी मांग अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर है। दो हजार पाँच सौ उनहत्तर वर्ग किलोमीटर में ये जिला फैला है और इसकी आबादी करीब तीस लाख सैंतीस हजार सात सौ छियासठ है। इस जिले में कुल 16 प्रखंड है और एक हजार पाँच सौ पंद्रह गांव। वहीं यहाँ पर गेहूं की खेती भारी मात्रा में की जाती है। साल 2024 में भागलपुर का विकास कार्य जारी। भागलपुर का विकास कार्य जारी है। इस शहर को स्मार्ट सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है। स्मार्ट सिटी की योजना 980 करोड़ के करीब है। इसमें केंद्र और राज्य सरकार से अब तक 490 करोड़ की राशि स्वीकृत की जा चुकी है। इसमें अब तक 450 करोड़ की राशि खर्च भी हो चुकी है। जून साल 2023 में जिले को स्मार्ट सिटी के तौर पर विकसित करने का लक्ष्य निर्धारित था। इसे अब 30 जून 2024 तक पूरा करने का फैसला लिया गया है। वहीं शहर में कई तरह के विकास योजनाओं पर काम चल रहा है। इसमें पंच smart school, solar rooftop, surface parking, Sanders compound का सौंदर्यीकरण आदि कार्य शामिल है। वहीं चुनाव मुद्दे की बात करें तो यहाँ हवाई सेवा की मांग की जा रही है। इसे लेकर धरना प्रदर्शन आदि भी हो चुका है और लोकसभा में भी इस मुद्दे को उठाया जा चुका है। अब तक किसका रहा इस क्षेत्र पर दबदबा? भागलपुर में साल 2019 के चुनाव में जनता दल यूनाइटेड के उम्मीदवार की जीत हुई थी। जदयू के टिकट से अजय मंडल की जीत हुई। एक तरफा मुकाबला हुआ था। इसमें अजय मंडल ने आरजेडी के प्रत्याशी शैलेश कुमार को हराया था। वहीं इस बार भी इस सीट पर राजनीतिक सरगर्मी तेज हो चुकी है। मालूम हो कि भाजपा के दिग्गज नेता और बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता शहनवाज हुसैन भी इस सीट से सांसद रह चुके हैं। साल 2019 में नौ उम्मीदवार चुनावी मैदान में थे। मालूम हो कि पिछले लोकसभा चुनाव में अजय मंडल ने छह लाख अठारह हजार दो सौ चौवन वोट हासिल किए थे, जबकि राजद के उम्मीदवार शैलेश कुमार ने तीन लाख चालीस हजार छह सौ चौबीस वोट अपने नाम किया था। नौ हजार छह सौ बीस वोट के साथ नुसरुल्लाह तीसरे स्थान पर थे।
चुनावी इतिहास की बात करें तो पहले भागलपुर में कांग्रेस का दबदबा हुआ करता था। साल उन्नीस सौ बावन के चुनाव में कांग्रेस के अनूपलाल मेहता ने जीत हासिल की थी। वहीं भाजपा के सुशील मोदी ने भी यहां पर जीत हासिल की थी। साल 2024 के चुनाव पर टिकी सबकी नजर। भागलपुर की लोकसभा सीट पर मुस्लिम, यादव और ब्राह्मण वोटर्स की संख्या सबसे अधिक है। इसके बाद एससी और एसटी वोटर्स भी निर्णायक भूमिका में होते हैं। यहाँ मतदाताओं की संख्या बाईस लाख अड़सठ हजार चार सौ उनचास है और इसमें पुरुषों की संख्या 12 लाख से अधिक है, जबकि महिला वोटर्स की संख्या दस लाख सड़सठ हजार से अधिक है। कहा जा रहा है कि इस बार के चुनाव में यहाँ कांटे की टक्कर होने वाली है। आरजेडी की ओर से चुनाव में जीत हासिल करने के लिए पूरे प्रयास किए जा रहे हैं। फिलहाल भाजपा का पलड़ा भारी नजर आ रहा है, लेकिन चुनाव के नजदीक आते ही माहौल बदल सकता है। जदयू के गोपाल मंडल भी इस सीट पर अपना दावा कर रहे हैं। वहीं जदयू के अजय मंडल यहां से सांसद है। अभी के लिए इतना ही। अब जाते जाते हम आपके लिए एक सवाल छोड़कर जाते हैं। भागलपुर की लोकसभा सीट पर आपको एनडीए और महागठबंधन में किसका पलड़ा भारी नजर आ रहा है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर दें। धन्यवाद।